नमस्कार साथियों, मैं Rohitas Bishnoi आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं kalam academy की जो टेस्ट सीरीज है उसके Minor Test 2 में मैथमेटिक्स के जितने 30 क्वेश्चन आए हैं उसका सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में करवाने जा रहा हूं। और अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो मैं बता दूं कि टेलीग्राम पर मैंने शैक्षिक परिदृश्य के, आईसीटी के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के और स्प्रिंग बोर्ड के नोट्स जो इतिहास, कला संस्कृति और ज्योग्राफी के हैं वो सारे मैंने टेलीग्राम पर भेजे हैं। और जो और को भी नोट्स जैसे इसमें बना रहा हूँ और जो मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं तो वो मैं वहाँ मैं शेयर करता रहता हूँ। तो अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैं अपना लिंक दे दूंगा, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वो लिंक से नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो तो ट्रिकी साइंस नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है और ट्री वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। और अगर मेरे द्वारा जो भी कार्य किया जा रहा है अगर आपको पसंद आ रहा है तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए मैं आज के इस माइनर टेस्ट सेकेंड का सॉल्यूशन स्टार्ट करता हूँ।
प्रश्न संख्या एक सौ ग्यारहवां देखते हैं। तो इसमें दे रखा है कि x cube plus five x square minus two x minus twenty four का एक शून्यांक टू है, तो इसके अन्य दो शून्यांक ज्ञात करने हैं। अगर इसकी घात अधिकतम x की घात तीन दे रखी है तो इसके हम तीन शून्यांक ज्ञात कर सकते हैं, जिसमें से एक शून्यांक दे रखा है और दो हमें ज्ञात करने हैं। तो कैसे ज्ञात करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। X cube plus five x square minus two x minus twenty four, ठीक, और ये x बराबर दे रखा है एक शून्यांक हमें दो दे रखा है, तो इस दो को इधर लाएंगे, x minus दो बराबर जीरो। तो ये इस समीकरण का भाग हमें इस समीकरण में देना है। तो चलिए भाग देते हैं। तो शुरू करते हैं। X cube plus five x square minus two x minus twenty four. अब इसके अंदर हमने हमें भाग देना है x minus two का। इसका पहला पद एक्स क्यूब में इसके पहले पद का भाग देना है, तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर बचा। इस एक्स स्क्वायर को यहाँ लिख देना है, भाग आपको देना आता ही होगा। एक्स स्क्वायर को यहाँ से एक्स क्यूब हो गया और इसको इससे गुणा करेंगे, इस संख्या को इन दोनों से गुणा करते हैं। एक्स स्क्वायर को एक्स से गुणा किया, एक्स क्यूब आ गया, और माइनस को इसे किया तो माइनस टू एक्स स्क्वायर आ गया। ठीक है, अब यहाँ से हमें चिन्ह है वो चेंज कर देने हैं, प्लस है तो माइनस कर देना है, माइनस है तो प्लस कर देना है। और ये कट गया, बाकी बचा पाँच और प्लस के दो, पाँच और दो कितने हो गए, सात एक्स स्क्वायर, और बाकी के पद है वो उतार देने हैं एज it is और टू एक्स। अब इसका पहला पद दे रखा है सात एक्स स्क्वायर और इसका पद है एक्स, तो यहाँ क्या बचेगा, सेवन एक्स, तो सेवन एक्स लिख दिया है।
यहाँ इसको वापस इस पद से गुणा करते हैं, सात को इससे गुणा करेंगे तो सात एक्स स्क्वायर और माइनस टू से गुणा करेंगे तो चौदह एक्स। वापस चिन्ह चेंज, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, कट गया। माइनस का दो और प्लस का चौदह तो बचेगा प्लस का बारह एक्स और माइनस के बच गए चौबीस। और यहाँ पहला पद है बारह एक्स और वहाँ है एक्स, तो एक्स से एक्स कटा तो बचा बारह, तो यहाँ लिख दिया प्लस के बारह, प्लस के बारह को इससे गुणा करेंगे तो बारह एक्स और माइनस टू से गुणा करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फोर, और यहाँ पर वापस चिन्ह है वो हमें चेंज कर देने हैं और इस तरह शेष फल है वो जीरो बचेगा। अब एक शून्यांक हमारे पास है और बाकी के दो शून्यांक ज्ञात करने के लिए हमें इस समीकरण का सहारा लेना पड़ेगा। तो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस बारह बराबर जीरो, इससे दो शून्यांक ज्ञात करने हैं। तो इसके गुणनखंड करने हैं, हमें टुकड़े करने हैं। गुणनखंड कैसे करते हैं, तो यहाँ से इसके बारह के दो ऐसे टुकड़े करने हैं जिसको जोड़ो या घटाओ तो सात आना चाहिए। तो मैं ऐसे दो टुकड़े चार और तीन के रूप में करता हूँ। तो एक्स स्क्वायर, अब इस सात एक्स की जगह ये दोनों टुकड़े लिख देंगे तो प्लस के फोर एक्स और प्लस के थ्री एक्स और प्लस के ट्वेल्व इक्वल टू जीरो हो गया। यहाँ इन दोनों में से एक्स कॉमन आ रहा है तो एक एक्स लिख दिया और बाकी अंदर रहेगा एक्स प्लस फोर, और इस दोनों में से, इन दोनों में से तीन कॉमन आ रहा है और बाकी बचा x plus four equal to zero. अब इन दोनों में से एक्स प्लस फोर कॉमन आ रहा है और बाकी बचा यहाँ एक्स और यहाँ बचा थ्री, तो एक्स प्लस फोर बराबर जीरो तो हो जाएगा x बराबर माइनस चार और यहाँ x plus three is equal to zero, तो यहाँ हो जाएगा S x is equal to minus three. तो दो बाकी के दो शून्य आएंगे, एक तो माइनस चार आएगा, एक माइनस का तीन आएगा, और यहाँ ये तीसरे ऑप्शन में दे रखा है। अगला प्रश्न दे रखा है कि x बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस सोलह एक्स प्लस तीस में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त बहुपद का जो शून्यक है वो पंद्रह हो। तो अगर शून्यक पंद्रह है और पंद्रह हम इस x की जगह मान रखते हैं तो हमारे पास जीरो आना चाहिए। अब जीरो के अलावा जितनी भी संख्या आएगी वो उसका, उसमें से जो भी घटाएंगे ना वो उसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि समीकरण दे र-, ये दे रखा है बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स प्लस तीस है और शून्यांक का मान है x बराबर कितना दे रखा है पंद्रह। अब पंद्रह का मान है इस बहुपद में रखते हैं तो एक्स स्क्वायर मतलब पंद्रह का स्क्वायर, पंद्रह का स्क्वायर माइनस सोलह और पंद्रह इसकी जगह रख देंगे पंद्रह और प्लस हो गया तीस। पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस और पंद्रह और सोलह को आपस में गुणा करेंगे तो यहाँ मैंने गुणा किया तो दो सौ चालीस और प्लस के हो गए तीस। ठीक, अब दो सौ पच्चीस में से दो सौ चालीस निकालेंगे तो बचेंगे माइनस पंद्रह और प्लस तीस। माइनस पंद्रह और प्लस तीस में से ये गया तो बचेगा पंद्रह। अब प्रश्न दे रखा है कि इसमें से क्या घटाया जाए कि तो अब इसमें से पंद्रह में से क्या घटाएंगे तब जीरो आएगा, तो इसमें से वापस क्या घटाएंगे, माइनस के मतलब पंद्रह घटाएंगे तब जीरो आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपके ये पंद्रह। अब अगला प्रश्न, तो इस प्रश्न में देखते हैं कि किसी बहुपद को minus x square plus x minus one से विभाजित किया जाए तो भागफल x minus दो तथा शेष शेषफल तीन प्राप्त होता है, तो वो बहुपद हमें ज्ञात करना है। तो एक सूत्र आप सबको पता ही होगा कि एक सूत्र है कि भाज्य is equal to भाजक इंटू भागफल और प्लस हो जाएगा शेषफल। तो इसमें सारे मान रख देते हैं। इसमें क्या रख दे रखा है, से विभाजित किया जाए तो इसका मतलब है ये हो जाएगा भाजक, तो हमारे पास भाजक कितना हो जाएगा माइनस के x square plus x minus का वन, और भागफल, भागफल कितना प्राप्त हो रहा है, तो भागफल हमें प्राप्त हो रहा है एक्स माइनस दो और शेषफल हमें प्राप्त हो रहा है टी। तो ये सारे के सारे मान इसमें रख देते हैं। तो देखते हैं, तो भाज्य भाजक दे रखा है minus x square plus x minus one और भागफल दे रखा है एक्स माइनस दो और शेषफल है प्लस तीन। अब इन दोनों को आपस में गुणा कर देते हैं। तो माइनस एक्स स्क्वायर को एक्स से गुणा किया तो आ गया माइनस एक्स क्यूब और माइनस एक्स स्क्वायर को माइनस दो से गुणा किया तो प्लस के टू एक्स स्क्वायर आया। फिर एक्स को इस एक्स से गुणा किया तो एक्स स्क्वायर, एक्स को माइनस टू से तो माइनस टू एक्स और फिर माइनस वन से एक्स गुणा की तो माइनस एक्स और ये हो गया माइनस माइनस के प्लस टू और ये प्लस थ्री पहले से थे, ठीक। तो अब देखो माइनस एक्स क्यूब की माइनस एक्स क्यूब और ये इन दोनों को जोड़ेंगे तो हो गया थ्री एक्स स्क्वायर और इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे तो माइनस माइनस जुड़ जाएंगे तो माइनस के थ्री एक्स और प्लस दो और तीन हो गए पाँच। तो ये इसका भाज्य आएगा। तो ये ऑप्शन नंबर हमारे तीन में दे रखा है x minus x cube plus three x square minus three x plus five. अब अगला प्रश्न है एक सौ चौदह नंबर कि अचर बहुपद की घात होती है। तो अचर बहुपद की घात हमेशा होती है शून्य, मतलब x की घात जीरो है वो अचर होता है, अचर बहुपद है और इसकी घात हमेशा कितनी होती है, शून्य होती है। अब अगला प्रश्न है कि निम्न में से बहुपद नहीं है, तो बहुपद के लिए घात है वो एक से अधिक होनी चाहिए और घात में जो संख्या है वो हमेशा पूर्णांक होनी चाहिए। तो इसमें एक से अधिक घात है, इसमें है, इसमें है और इसमें भी है। तो अब क्या होना चाहिए कि घात हमेशा पूर्णांक होनी चाहिए। तो इसमें पूर्णांक है पर इसके अंदर पूर्णांक नहीं है, इसके अंदर सात और x की घात एक बटा दो है, तो इसमें पूर्णांक नहीं है इसलिए ये बहुपद नहीं होगा और बाकी तीनों ऑप्शन बहुपद हो जाएंगे।
प्रश्न संख्या
प्रश्न संख्या 117, इसमें दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद है वो x square minus x minus twenty का गुणनखंड है। तो गुणनखंड है, इसका पता लगाने के लिए सीधे ऑप्शन से करेंगे तो सही रहेगा। जो भी ऑप्शन दे रखा है ना वो मान रख देते हैं, जैसे इसका मान आएगा चार, इसका आ गया माइनस दो, इसका आ गया पाँच और इसका आ गया माइनस पाँच। तो सब मान रख कर देखेंगे, जिसका मान जीरो आता है, जो जिस मान को रखने पर इसका मान जीरो आता है वो इसका गुणनखंड हो जाएगा। तो हम सीधे जो आंसर है ना उसका ही मान रखते हैं। तो x minus पाँच is equal to five दे रखा है, तो ये मान इसमें रख देते हैं। तो एक्स स्क्वायर मतलब पाँच का स्क्वायर कितना आ गया, पच्चीस आ गया, और माइनस और x है तो ये पाँच और माइनस का बीस, तो ये पाँच पच्चीस में से पाँच गया बचा बीस और माइनस बीस, तो इसका आ गया आंसर जीरो आंसर आ गया। तो ये आप इस हिसाब से चेक कर सकते हैं, बाकी के ऑप्शन रख कर भी, ठीक है। तो जीरो नहीं आएगा और इसमें जीरो आ गया है। अगला प्रश्न देखते हैं 118 प्रश्न कि के के किस मान के लिए निम्न रैखिक समीकरण युग्म का कोई हल नहीं है। दे रखा है कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं है का मतलब हो गया कि वो रेखाएं कैसी है, वो रेखाएं हैं समांतर। तो समांतर रेखाओं के लिए समीकरण कैसा होगा, तो A one is A one upon A two equal to B one B two is not equal to C one C two. तो आपने ये पढ़े होंगे। तो इस समांतर कोई हल नहीं, नहीं के लिए रेखाएं समांतर होगी और समांतर के लिए ये समीकरण होगा। तो ए वन का मान कितना दे रखा है, ए वन का मान यहाँ दे रखा है तीन, और ए टू का मान कितना दे रखा है टू के माइनस वन, और बी वन का मान कितना दे रखा है एक दे रखा है, और बी टू का मान कितना दे रखा है यहाँ पर, बी टू का मान दे रखा है के माइनस वन दे रखा है। तो सबसे पहले ये मान रख देते क्योंकि ये तो इस इक्वल टू बराबर नहीं है, तो इस समीकरण से ही हम के का मान ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ से ए वन का मान है तीन और बट्टे में देखेंगे टू के माइनस वन और इक्वल टू करेंगे बी वन का मान है एक और ये हो गया के माइनस वन। इसको वज्र गुणा कर देंगे, वज्र गुणा करेंगे तो के माइनस वन को तीन से गुणा करेंगे तो तीन को के से गुणा किया तो थ्री के माइनस वन से किया तो थ्री, और टू के को वन से करेंगे तो वही संख्या टू के माइनस वन। के वाले पद को इधर ले आओ और ये माइनस तीन वाले को उधर ले जाओ, तो थ्री के और ये प्लस का है तो माइनस का टू के हो जाएगा, ये माइनस का वन पहले से था और ये माइनस का थ्री है और इधर जाएगा तो प्लस का थ्री हो जाएगा। तो इसमें से गया तीन में से दो के गए तो पीछे के बचा और माइनस एक गया, तो यहाँ पर के का मान हमारे पास कितना आ जाएगा, के का मान है वो दो आ जाएगा। ये इसका हो जाएगा आंसर। अब देखते हैं प्रश्न संख्या उन्नीस। प्रश्न संख्या उन्नीस दे रखा है कि बाईस upon x plus y plus पंद्रह x minus y equal to five, और दूसरा समीकरण दे रखा है पैंतालीस x minus y equal to चौदह। इन दोनों को बराबर सोल्व करते हैं। तो देखो x में x का मान है वो हमें ज्ञात करना है। प्रश्न देख लिया होगा, अब चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसमें इन दोनों में से हमें एलसीएम लेना है, तो एलसीएम आ जाएगा x प्लस वाई और यहाँ आ जाएगा x माइनस वाई। अब x प्लस वाई को इस x प्लस वाई से ये कट गया और बाकी बचा बाईस को x माइनस वाई से गुणा करेंगे तो बाईस एक्स माइनस बाईस वाई। इसी तरह यहाँ से ये कट गया तो x प्लस वन वाई को पंद्रह से गुणा करेंगे तो पंद्रह एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर दे रखा है पाँच। अब इसको सोल्व करते हैं तो बाईस और पंद्रह हो जाएंगे सैंतीस एक्स और पन पा इसमें से पंद्रह वाई में से बाईस वाई जाएंगे तो हो जाएगी माइनस के सात वाई और नीचे आ जाएगा एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई और इक्वल टू फाइव। ये समीकरण हो गया हमारा एक। अब इस, इसी तरह इस दूसरे समीकरण को सोल्व करते हैं तो इसमें भी एलसीएम जो आएगा एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई आएगा और इसके अंदर x प्लस वाई से x प्लस वाई गया, पचपन को x माइनस वाई से गुणा करेंगे तो हो जाएगा पचपन एक्स माइनस पचपन वाई और प्लस के इसी तरह ये गया और x प्लस वाई तो पैंतालीस एक्स प्लस पैंतालीस वाई और बराबर चौदह। पचपन और पैंतालीस हो जाएंगे सौ एक्स और पचपन में से पैंतालीस, पैंतालीस में से पचपन जाएंगे तो माइनस के दस वाई, नीचे एक्स प्लस वाई और x minus y equal to चौदह। अब हमें क्या करना है कि इनको वज्र गुणा कर देना है, सैंतीस एक्स माइनस वाई। देखो पाँच को इधर ले आना है और इसको इधर ले जाना है, तो क्यों ला, ला रहे हैं आगे देखते हैं। पाँच को यहाँ ले आए और बराबर एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई, और इसी तरह इसमें कर देते हैं सौ एक्स माइनस दस वाई और चौदह को नीचे ले आते हैं और इस एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई को उधर भेज देते हैं, क्योंकि अब इन दोनों समीकरणों में इन दोनों का मान अगर बराबर है तो ये दोनों मान भी आपस में क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। तो इन दोनों को मैं बराबर लिख देता हूँ और पाँच और ये हो जाएगी सौ एक्स माइनस दस वाई अपॉन चौदह। अब वापस इसको मैं इससे गुणा करता हूँ तो चौदह को सैंतीस से गुणा करते हैं तो चौदह को जब सैंतीस से गुणा करते हैं तो पाँच सौ अट्ठारह एक्स आएगा और सात को जब चौदह से गुणा करते हैं तो नाइन्टी एट अंठानवे वाई आएगा और पाँच को सौ से गुणा करते हैं तो पाँच सौ एक्स माइनस पाँच को पचास वाई। अब ये पाँच सौ अट्ठारह एक्स, ये प्लस का पाँच सौ है, यहाँ आएगा तो माइनस का पाँच सौ एक्स और इसी तरह माइनस के पचास वाई है और ये अंठानवे है, ये इधर जाएगा तो प्लस के नाइन्टी एट वाई हो जाएगा। तो यहाँ बचा हमारे पास अट्ठारह एक्स और अंठानवे में से पचास जाएगा और पचास जाएगा तो नीचे पीछे बचेगा अड़तालीस वाई। तो एक्स अपॉन वाई का मान है वो अड़तालीस बट्टा अट्ठारह आ गया। अब इनको काटते हैं, काटते हैं तो बचेगा ये आठ बार और ये तीन बार कटा, तीन बार कटा। तो इसी तरह x का मान आठ आ जाएगा और y का मान तीन आ जाएगा। आंसर कहाँ दे रखा है इसमें, और इसमें पूछा केवल x का मान है तो x का मान हमारे पास आठ आ गया, तो ये इसका हो जाएगा आंसर। अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 120। प्रश्न संख्या 120 क्या दे रखी है कि प्रश्न संख्या इसमें दे रखा है यदि किसी भिन्न के अंश और हर में प्रत्येक में दो जोड़ दिया जाए तो यह नौ बटा ग्यारह हो जाती है, और यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो ये पाँच बटा छः हो जाती है। तो वह भिन्न है वो हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर मैं प्रश्न तो देखते हैं कि अंश, मान लो अंश x है और भिन्न और हर है वो y है, तो प्रत्येक में दो जोड़ दिया जाए तो अंश में भी हमने दो जोड़ दिया और हर में भी हमने दो जोड़ दिया, तो ये भिन्न बन गई नौ बटा ग्यारह। अब दूसरा क्या है कि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए, तो अंश में भी तीन जोड़ दिया और हर में भी तीन जोड़ दिया, तो ये हो जाएगी पाँच बटा छः। अब ये दो समीकरण बन गए, इन दोनों समीकरणों को हल करके हम x और y के मान निकालेंगे, तो यही भिन्न हमें ज्ञात करनी है कि x बटा y का मान है वो कितना आएगा। तो सबसे पहले देखते हैं, शुरुआत करते हैं। तो इसको वज्र गुणा करते हैं, ग्यारह को x से गुणा किया तो ग्यारह एक्स और इससे ग्यारह को दो से गुणा किया तो बाईस, और यहाँ हो जाएगा नौ वाई और अट्ठारह। ग्यारह एक्स, ये y वाला पोर्शन यहाँ लाएंगे तो नौ वाई प्लस के थे, यहाँ माइनस का हो जाएगा, और अट्ठारह और ये प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा। तो ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई और इक्वल टू माइनस के चार बन जाए। इसी तरह इसको गुणा गुणा करते हैं वज्र छः को, तो सिक्स एक्स और प्लस अट्ठारह और पाँच को पाँच वाई प्लस पंद्रह, तो सिक्स इसको माइनस हो जाएगा और बराबर हो जाएगा पंद्रह में से ये माइनस जब अट्ठारह होगा तो ये माइनस के तीन बचेंगे। ये समीकरण हो गया दो। अब इन दोनों समीकरणों को हम सोल्व करते हैं, तो सोल्व करके x और y का मान निकाल कर उनको यहाँ रख देते हैं। तो चलो मैं यहाँ सोल्व इसको कर देता हूँ। तो हमारे पास समीकरण ये दो थे x, तो इसको सोल्व करने के लिए अब इन दोनों को इसको गुणा कर देता हूँ ग्यारह से पूरे समीकरण को, और इसको गुणा कर देता हूँ छः से, ताकि ये दोनों x के मान है वो बराबर हो जाए। तो मैं ग्यारह को इसको छः से गुणा करता हूँ तो ये समीकरण बनेगा छियासठ एक्स और माइनस के चौवन वाई और माइनस के चार को माइनस के चौबीस। अब इसको मैं गुणा करता हूँ ग्यारह से, ग्यारह से जब इसको गुणा करूँगा तो ये हो जाएगा अपने के सिक्सटी सिक्स एक्स माइनस के पचपन वाई और इक्वल टू माइनस के तीन है तो माइनस के हो जाएंगे तैंतीस। अब इसको सोल्व करते हैं, ये माइनस का हो गया, घटाएंगे तो ये प्लस का और ये प्लस का गया, पचपन में से चौवन गया तो y बचा, और यहाँ पर जब बच्चे तैंतीस में से चौबीस जाएंगे तो छः वो और तीन वो, छः और तीन नौ बचेंगे, तो y का मान कितना आ गया, नौ आ गया। अब y का मान नौ है, हम किसी भी दोनों में से कोई भी समीकरण में रख देते हैं, मान लो इस समीकरण में रख देते हैं तो सिक्स एक्स माइनस वाई का मान नौ है तो नौ को पाँच से गुणा करेंगे तो माइनस के पैंतालीस और माइनस का तीन, तो सिक्स एक्स बराबर माइनस तीन बराबर माइनस तीन प्लस के पैंतालीस। अब पैंतालीस में से तीन जाएंगे तो बचेंगे बयालीस और x का मान आ जाएगा सात छंग बयालीस, तो ये सात। अब हमें पूछा था x और बटा y, तो x का मान आ गया सात और y का मान आ गया नौ, तो इसमें सात बटा नौ है वो इसका आंसर हो जाएगा। ये जो ऑप्शन नंबर दो में दे रखा है। अब दे रखा है प्रश्न संख्या एक सौ इक्कीस। प्रश्न संख्या इक्कीस, एक सौ इक्कीस में दे रखा है कि निम्न समीकरण युग को निरूपित कीजिए। अब देखो दो समीकरण दे रखे हैं और उससे हमें पता करना है कि वो रेखाएं कैसी है, प्रतिच्छेदी है, समांतर है, संपाती है, और, और इसके इसको जानने के लिए हमें इनकी कंडीशन पता होना जरूरी है। तो देखते हैं कि प्रतिच्छेदी के लिए प्रतिच्छेदी के लिए कंडीशन होती है A one upon A two is not equal to B one upon B two. और दूसरी जो रेखाएं हैं समांतर रेखाएं, समांतर रेखाओं के लिए कंडीशन होती है A one equal to A बटा A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. और तीसरी होती है संपाती जिसके अनेक हल होते हैं, तो A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two, ये कंडीशन है। अभी समीकरण से देखना है कि इसमें तीनों में से कौन सी रेखाएं हैं। तो ये समीकरण दे रखा है six x minus three y plus ten equal to zero और ये दे रखा है two x minus y plus nine is equal to zero. तो ए वन दे रखा है सिक्स और ए टू दे रखा है two equal to B one दे रखा है माइनस के तीन और बी टू दे रखा है माइनस के वन और सी वन दे रखा है दस टेन और ये हो गया नाइन। अब देखो इसको ये बचा तीन अपॉन ये तीन एक तीन एक और दस नौ, तो ये इसके इक्वल नहीं है। तो ये जो समीकरण है ये जो रेखाएं हैं कौन सी हो जाएंगी, ये किसकी पालन कर रही है, इसकी, तो ये रेखाएं हो जाएगी समांतर। A one equal to A A one upon A two equal to A B one upon B two is not equal to C one upon C two है, तो ये रेखाएं हो जाएगी समांतर, इसका आंसर हो जाएगा समांतर।
अब प्रश्न संख्या 122 कि P के किस मान के लिए निम्न समीकरणों का केवल एक ही हल होगा। केवल एक ही हल होगा, इसका मतलब है कि रेखाएं कैसी है, प्रतिच्छेदी रेखाएं। कैसी रेखाएं, प्रतिच्छेदी रेखाएं। अब प्रतिच्छेदी रेखाएं के लिए क्या कंडीशन है, A one upon A two is not equal to होता है B one upon B two. ठीक, अब ये दो समीकरण दे रखे हैं, तो इसमें एक समीकरण है two x plus three y equal to minus five और दूसरा दे रखा है two x plus p y equal to two. ठीक, अब ए वन ए टू और बी वन बी टू को लेते हैं, तो ए वन हो गया दो और ये हो गया दो इसमें से ए टू, और नॉट इक्वल टू होना चाहिए तीन और अपॉन वाई, इनको वज्र गुणा करते ये तो कट गया, तो p is equal to not equal to three है, तो मतलब p का मान तीन नहीं हो सकता, तीन के अलावा कुछ भी हो सकता है। मतलब p is not equal to three है तो तीन नहीं हो सकता, उसके कुछ भी हो सकता है। तो इसी तरह ऑप्शन में दे रखा है कि p का मान तीन के अतिरिक्त कोई भी संख्या हो सकती है, तो इसका ये आंसर है वो राइट हो जाएगा। अब दे रखा है एक सौ, देखो प्रश्न संख्या एक सौ तेईस दे रखा है कि a x square plus b x और plus c is equal to zero, और यहाँ एक कंडीशन दे रखी है कि ए है वो जीरो से बड़ा है। तो अगर अगर ये समीकरण दे रखा है और a is equal to no, a is not equal to zero होता है, तब जो ग्राफ बनता है ना वो हमेशा परवलयाकार बनता है। ग्राफ बनता है वो हमेशा परवलयाकार, और वो डिपेंड करता है कि परवलय कैसा होगा, जिसका मुख ऊपर की तरफ होगा या नीचे की तरफ होगा, ये इस मान के ऊपर निर्भर करता है। अगर ए का मान बड़ा है जीरो से तो परवलय कैसा होगा, एक उसका मुंह होगा ऊपर की तरफ, और अगर ए है वो छोटा है जीरो से, माइनस में है, तो वो हो जाएगा नीचे की तरफ मुंह। तो इसमें ए है वो जीरो से बड़ा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये पहला ऑप्शन। अब दूसरा ऑप्शन दे रखा है कि निम्न में से कौन सा द्विघात समीकरण नहीं है। तो द्विघात समीकरण के लिए x की अधिकतम घात कितनी होनी चाहिए, दो होनी चाहिए। अब हम जब इन तीनों को सोल्व करेंगे तो अब इसकी अधिकतम घात x की और इस तीसरे में m की अधिकतम घात दो आ रही है, तो ये तीनों द्विघात समीकरण है। आप चेक कर लेना तीनों को अलग अलग सोल्व करके। मैं चौथे को सोल्व कर रहा हूँ जो इसका आंसर है। तो इसका दे रखा है x square plus three x plus one equal to x minus two का होल स्क्वायर। देखते हैं x square plus three x plus one और एक्स माइनस टू का जो होल स्क्वायर करेंगे तब इसका मान आएगा आपके एक्स स्क्वायर प्लस फोर और प्लस फोर एक्स। तो एक्स स्क्वायर से ये गया, तो अब यहाँ से जब देखेंगे तो x की अधिकतम घात कितनी दे रखी, एक दे रखी है। अगर x की घात अधिकतम एक है तो ये द्विघात समीकरण नहीं है, तो इसका चौथा ऑप्शन है वो सही हो जाएगा कि ये द्विघात समीकरण नहीं है। अगला प्रश्न अगला प्रश्न, ये कलाम की आंसर की मैं गलत दे रखा है और इसका जो आंसर होगा ना, इसके लिए जो a x square plus b x plus c equal to zero है, तो इसके के मूल ज्ञात करने का जो सूत्र होता है minus b plus minus b square minus four a c upon four a, तो ये किसी भी ऑप्शन में नहीं दे रखा है, तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अब अगला प्रश्न दे रखा है कि यदि किसी समीकरण, यदि समीकरण है four plus k x square plus k plus one x plus one के मूल बराबर और वास्तविक है, जब मूल बराबर व वास्तविक हो तब b square minus four a c equal to zero होता है। B square minus four a c equal to zero होता है। तो अब इस समीकरण में b का मान कितना दे रखा है, b का मान दे रखा है k प्लस वन और स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दिया, माइनस का फोर, a का मान कितना दे रखा है फोर प्लस के और c का मान कितना दे रखा है एक दे रखा है और इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, क्योंकि मूल क्या है बराबर है और वास्तविक है। अब k प्लस वन का होल स्क्वायर करेंगे तो इसका आ जाएगा k square plus one plus two k. अब इसको फोर को अंदर गुणा करते हैं तो फोर को जब ये सोलह और ये माइनस का फोर के इक्वल टू जीरो, तो के स्क्वायर प्लस सोलह माइनस के सोलह और पहले इसको टू के माइनस के मतलब माइनस के टू के और ये हो जाएगा माइनस का पंद्रह इक्वल टू जीरो। अब इसको सोल्व करना है, इसको सोल्व करना है तो इनके दो पंद्रह के दो टुकड़े करने, इसके गुणनखंड करने। मान लो इसके गुणनखंड करते हैं हम k square minus two k minus पंद्रह इक्वल टू जीरो। अब पंद्रह के ऐसे टुकड़े करने हैं कि इसको घटाएं या जोड़े तो क्या आना चाहिए, दो आना चाहिए। तो मैं पंद्रह के दो टुकड़े ऐसे करूंगा, एक तो पाँच और एक तीन। अगर इसका आइडिया नहीं लग रहा है कि कैसे करना है तो आप ऑप्शन को चेक कर लेना कि ये इस प्रकार के ऑप्शन किस में दे रखे हैं। देखो भाई एक और तीन के अगर गुणा मल्टीपल करेंगे तो पंद्रह नहीं आएगा, दो और तीन के करेंगे तो छः आएगा। तो इस हिसाब से ऑप्शन में अभी आइडिया मिल जाएगा कि ये पाँच और तीन दे रखा है। तो इसी प्रकार से इसको सोल्व करते हैं, के स्क्वायर और ये माइनस के आना चाहिए तो माइनस की संख्या बड़ी रखो फाइव के और प्लस के थ्री के और ये माइनस के पंद्रह। अब के कॉमन लिया, यहाँ बचा के माइनस पाँच प्लस यहाँ और के माइनस पाँच, के माइनस पाँच आ गया कॉमन और यहाँ बचा k plus three equal to zero. तो एक तो आएगा के का मान प्लस का पाँच और एक आएगा माइनस का तीन, तो ये पाँच और माइनस के तीन है वो ऑप्शन नंबर चार में दे रखे हैं। अब प्रश्न संख्या सत्ताईस, प्रश्न संख्या सत्ताईस में क्या दे रखा है कि द्विघात समीकरण है आठ एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस वन के मूलों के व्युत्क्रमों का योग ज्ञात करना है। मूलों के व्युत्क्रमों का योग ज्ञात करना है। तो इसको ज्ञात कैसे करेंगे देखना कि आठ एक्स स्क्वायर माइनस सात x plus one equal to zero. ठीक, अब अपन को पता है कि जब मूलों का योग होता है अल्फा प्लस बीटा होता है वो होता है माइनस बी अपॉन ए, और इनका जो गुणनफल होता है अल्फा इंटू बीटा वो होता है सी अपॉन ए। तो अगर अल्फा प्लस बीटा करेंगे तो माइनस के बी, तो ये माइनस का बी है और ये माइनस पहले से लगा है सात के आगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और सात और ए का मान कितना दे रखा है आठ, तो ये हो गया अल्फा प्लस बीटा का मान। अब दूसरा क्या दे रखा है alpha into beta, alpha into beta C upon A, C कितना दे रखा है एक और ए कितना दे रखा है आठ, ये समीकरण हो गया दो। अब हमें ज्ञात क्या करना है, हम ज्ञात करना है कि मूलों के व्युत्क्रमों का योग ज्ञात करना है। तो मूलों के व्युत्क्रम करते हैं वन अपॉन अल्फा और वन अपॉन बीटा, इन दोनों का करना है योग। योग करना है तो इनका एलसीएम आ जाएगा वन अपॉन ये अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा से अल्फा कटा बीटा प्लस अल्फा, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा का मान कितना दे रखा है सात बटे आठ, और अल्फा इंटू बीटा का मान कितना दे रखा है एक बटे, यहाँ देखो अल्फा प्लस बीटा का मान सात दे रखा है और अल्फा इंटू बीटा का मान कितना दे रखा है एक बट्टा आठ, तो ये गया तो बचेगा सात बटे एक, यानी सात ऑप्शन इसका राइट होगा, ये सात होगा, ये इसने थोड़ा गलत कर दिया है सात वाले ने, ठीक है। अब प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठाईस, अब किसी समीकरण के मूल दे रखे हैं, या तो इसके ऑप्शन से कर सकते हैं और या इसको सोल्व करके कर सकते हैं, तो मैं दोनों ही तरीका बता देता हूँ। अपन पहले करते हैं, इसके मूल दे रखे हैं ये, और इसको x square minus x minus six equal to zero, अगर हम चलो ऑप्शन से नहीं सीधे करते हैं, ये x की बराबर माइनस दो है और दूसरा मान है वो x बराबर तीन है, तो इसको करेंगे x और ये माइनस का इधर आएगा तो प्लस टू, देखो एक तो दे रखा है x बराबर माइनस दो मूल, एक दे रखा है x बराबर तीन, ये दे रखे हैं। अब इसको एक तो कर देंगे x plus दो और इसको हो जाएगा x minus तीन, इन तीन दोनों को आपस में गुणा करेंगे x plus दो और x minus तीन, तो इसको जब सोल्व करते हैं तो x को x से स्क्वायर और ये माइनस थ्री एक्स, दो को इससे गुणा किया तो दो एक्स और ये हो गया माइनस के छः। अब एक्स स्क्वायर और माइनस थ्री है और प्लस टू है तो ये हो जाएगा माइनस एक्स और माइनस सिक्स। ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर एक में है वो आ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा एक। अब प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस, अब इसमें दे रखा है कि उस उस द्विघात समीकरण को लिखें जि, जिसके मूल अल्फा व बीटा है तथा अल्फा प्लस बीटा बराबर चार है और alpha cube plus beta cube बराबर सोलह है। तो अगर हमें ये पता है, देखो पहले हम समीकरण समीकरण इसमें से ऑप्शन काटते हैं। देखो अगर अल्फा प्लस बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा को हम जानते हैं कि माइनस बी अपॉन ए होगा, माइनस बी अपॉन ए होगा, और इसमें मान दे रखा है चार, चार का मतलब हो जाएगा चार बटा एक, ठीक है। तो ये बी का मान, मतलब यहाँ बी का मान कितना होना चाहिए, यहाँ माइनस दे रखा है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ बी माइनस चार हुआ होगा तभी ये माइनस माइनस प्लस हुआ होगा। तो बी का मान माइनस चार देखते हैं तो भाई बी का मान ये है, यहाँ माइनस चार है, यहाँ माइनस चार नहीं तो ये नहीं हो सकता, यहाँ तो दो ही है हो ही नहीं सकता, और यहाँ माइनस चार है तो ये हो सकता है। इन दोनों में से अब कोई एक हो सकता है अगर आप ऑप्शन से देखते हैं, ठीक। और अगर ऑप्शन से नहीं सीधे करते हैं तो चलो इसको देखते हैं। अब अल्फा प्लस बीटा का मान दे रखा है चार, अब alpha cube plus beta cube का मान दे रखा है सोलह, तो alpha cube plus beta cube बराबर क्या होता है, ये सर्वसमिका है, और इस सर्वसमिका क्या है, alpha plus beta, alpha square plus beta square minus alpha beta. अब इसका मान कितना दे रखा है, सोलह दे रखा है, इसका मान चार दे रखा है, अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर। अब देखो इसके मान हमें नहीं दे रखे हैं तो इसको कैसे ज्ञात करना है, तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पर टू अल्फा बीटा जोड़ते हैं और टू अल्फा बीटा ही घटा देते हैं, ठीक। अब जब हम इसको घटाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन गया, ये क्या बन गया, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। क्या बन गया, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, ये बड़ा सा है, ठीक। अब क्या बचा, माइनस अल्फा बीटा, ये पहले से था, और ये माइनस ये टू, तो ये माइनस और माइनस कितने होंगे, ये थ्री अल्फा बीटा और ये सोलह बराबर चार। अब अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है, चार था, और चार का कर देंगे स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर करेंगे तो हो गया सोलह और माइनस थ्री और अल्फा बीटा। अब ये चार को सोलह से डायरेक्ट काट देंगे तो चार बार कटा, तो चार इक्वल टू सोलह माइनस थ्री अल्फा बीटा। इसको इधर ले आएंगे तो ये माइनस का है वो प्लस का हो गया, और सोलह इसको इधर ले गए माइनस चार, तो three alpha beta equal to क्या हो जाएगा, सोलह माइनस चार बारह, और ये कटा चार बार, तो अल्फा बीटा बराबर भी क्या हो गया चार। मतलब अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा होता है सी अपॉन ए, तो ये चार अपॉन ए, तो मतलब सी का मान कितना आना चाहिए, प्लस का चार आना चाहिए। तो सी का मान प्लस का चार कहाँ पर है, केवल इसी समीकरण में है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा।
अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 130। प्रश्न संख्या 130 दे रखी है कि two x square plus a x plus b को एक्स माइनस थ्री से विभाजित करने पर शेष पैंतीस बचता है और two x square plus b x plus a को एक्स माइनस थ्री से विभाजित करने पर उनतीस शेष बचता है, तो ए प्लस बी का जो है मान कितना होगा। तो ठीक, अब देखो पहला समीकरण दे रखा two x square plus a x plus b, अब इसको किससे विभाजित करना है, x minus तीन से। डायरेक्ट अगर शेषफल ज्ञात करना हो तो ये x बराबर थ्री जीरो रखो और x का मान यहाँ से निकाल दो और ये x का मान इसमें रख देते हैं तो इसका शेषफल आ जाएगा। तो इसके अंदर मान में रखते हैं तो तीन का मान, तीन का स्क्वायर हो गया नौ, नौ को दो से गुणा किया अट्ठारह, प्लस x का मान तीन और तीन को a से गुणा किया तो थ्री ए प्लस बी। अब इसका शेषफल कितना आएगा, तो कितना आएगा, कितना बचता है, पैंतीस बचता है। ये हो गया थ्री प्लस बी और अट्ठारह को अगर हम इस साइड में ले जाएंगे तो इसमें से अट्ठारह निकालेंगे तो कितना बच जाएगा, पंद्रह और दो सात और एक सत्रह, कितना बच गया सत्रह। ये समीकरण नंबर हो गया एक। अब दूसरा क्या दे रखा है, दूसरा दे रखा है कि two x square, two x square plus b x plus a को इसको भी एक्स माइनस थ्री से करना है तो x का मान यहाँ तीन रखना है और इसका मान तीन का इसमें रख दो, तो ये हो गया तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर हो गया नौ, नौ को दो से गुणा किया अट्ठारह, प्लस तीन को बी से गुणा किया तो थ्री बी और प्लस ए और इक्वल टू किसके बराबर, ये उनतीस, शेषफल कितना आना चाहिए उनतीस। तो अब देखो थ्री बी प्लस ए और अट्ठारह अगर इसमें से निकालेंगे हम तो अट्ठारह निकालेंगे तो कितना बचेगा, ग्यारह बचेगा। ये समीकरण हो गया टू। अब देखो दोनों में अब हमें मान ज्ञात करना है ए प्लस बी का, तो अब ये या तो ए को बराबर कर दो या इसमें बी को बराबर कर देते हैं। तो चलो मैं इसमें ए को बराबर कर देता हूँ। तो अगर यहाँ थ्री ए है और यहाँ अगर ए को ज्ञात करना है तो इस पूरे समीकरण को किससे गुणा कर देता हूँ, तीन ए से गुणा कर दो। तो ये पहले मैं समीकरण लिख देता हूँ थ्री ए प्लस बी सत्रह। अब इसको तीन से गुणा किया, तीन को तीन बी से गुणा किया तो कितना हो गए नौ, नौ बी, बी को बी के नीचे लिखता हूँ और प्लस ए को गुणा किया तो थ्री ए और इक्वल टू ये ग्यारह को तीन से गुणा किया तो तैंतीस आ गया। अब देखो माइनस करते हैं, घटाते हैं तो ये तो गया। अब नाइन, ये माइनस का नौ बी में से प्लस का बी घटाएंगे तो क्या बचेगा, माइनस के आठ बी और माइनस के तैंतीस में थे <coughs> तैंतीस में से सत्रह को हम अगर घटाते हैं तो कितना बचेगा, सोलह बचेगा माइनस के। माइनस के कितने बचेंगे, सोलह बचेंगे। ये माइनस माइनस हो गया प्लस, और अब आ गया दो बार, तो बी का मान आ गया दो। अब ये बी का मान है ना, किसी भी समीकरण में रख देते हैं। मान लो हमने इस समीकरण में बी का मान रख दिया, तो बी का मान जब इस समीकरण में रखेंगे तो तीन इंटू दो प्लस ए बराबर ग्यारह, और तीन और दो हो गए छः प्लस ए बराबर ग्यारह, और ए का मान कितना हो जाएगा, जब ये साइड में जाएगा तो ये ए हो गया पाँच। अब ज्ञात करना था ए प्लस बी, तो ए का मान हमारे पास आया पाँच और बी का मान आया हमारे पास दो, तो दोनों का योग कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो ये प्लस सेवन है ना, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब प्रश्न संख्या एक सौ इकतीस, प्रश्न दे रखा है, प्रश्न दे रखा है कि तीन को इसको किससे विभाजित करना है, एक्स क्यूब माइनस दो। तो ज़्यादा हमें भाग देकर लंबा प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। हमें पता है कि अगर शेषफल ज्ञात करना हो तो ये x का मान यहाँ से निकालो और इसमें रख दो तो x का मान आ जाता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तो केवल x cube का ही मान निकालेंगे। तो x cube बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। x cube का मान कितना आ गया, दो आ गया। अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं, घात छः है तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं ना, क्योंकि इन दोनों को जोड़ेंगे तो वापस छः हो जाएगा, और माइनस पाँच एक्स क्यूब माइनस थ्री दे रखा है। ठीक, तो चार और एक्स क्यूब का मान कितना है, दो है, तो दो है तो यहाँ दो रख दिया और इस एक्स की जगह पे क्यूब की जगह दो रख दिया, और माइनस और पाँच की जगह इस एक्स क्यूब की जगह दो रख दिया और माइनस तीन, तो ये हो गया चार, चार चौक सोलह माइनस हो गया दस और माइनस तीन। अब देखो सोलह में से दस गए तो पीछे बचे छः, और छः में से तीन गए तो पीछे बचे तीन, तो इसका जो शेष फल बचेगा वो तीन बचेगा। ए नंबर ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 132 देखते हैं कि बहुपद है वो f x three x square minus x cube minus three x plus five को बहुपद जी एक्स क्या है, x minus one minus x square से भाग देने पर जो भागफल और शेषफल आएगा वो ज्ञात करना है हमें। तो इसको डायरेक्ट भाग ही देते हैं। तो भाग देने के लिए सबसे पहले इसमें थोड़ा सा ध्यान ये रखना है कि जो माइनस का एक्स क्यूब है ये बीच में दे रखा है, हमें इसको लिखना है पहले, तो माइनस का एक्स क्यूब पहले लिख दिया, उसके बाद में लिख रखा है थ्री एक्स स्क्वायर, तो ये प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर लिख दिया, और माइनस का थ्री एक्स है तो माइनस का थ्री एक्स और प्लस का फाइव। अब इसको भाग किससे देना है, तो यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वायर लास्ट में लिखा है, तो हमें ये जो एक्स स्क्वायर और माइनस प्लस का है वो एक्स और माइनस का है वो वन, इसका पहला पद है और इसका पहला, इसका है माइनस का एक्स क्यूब और यहाँ हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, तो क्या बचेगा, minus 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 plus और यहाँ बच गया एक्स, तो लिख दिया एक्स।
एक्स को माइनस एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस क्यूब, एक्स को प्लस एक्स से गुणा करेंगे तो ये हो गया प्लस एक्स स्क्वायर और एक्स इसको करेंगे तो माइनस का एक्स। अब यहाँ घटाएंगे तो चिन्ह चेंज कर देंगे, माइनस और यहाँ प्लस, ये गया तीन माइनस एक कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और ये हो गया माइनस का थ्री और प्लस का वन है तो यहाँ जो हो जाएगा माइनस का टू एक्स और प्लस का फाइव। इसका पहला पद कितना है, ये हो गया टू एक्स स्क्वायर और इसका पहला पद है माइनस का एक्स स्क्वायर, तो ये तो गया, तो बचा माइनस का टू, तो यहाँ कर देंगे माइनस का टू, माइनस के टू को इससे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का टू एक्स स्क्वायर और माइनस टू को प्लस एक्स से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स और माइनस टू को माइनस वन से गुणा करेंगे तो हो जाएगा प्लस का टू। यहाँ चिन्ह हो जाएंगे चेंज, कट गया कट गया, पाँच माइनस दो कितने हो जाएंगे तीन, शेषफल कितना आया तीन आया और ये भागफल कितना आया एक्स माइनस दो, तो ये किस ऑप्शन में है, तो ये एक्स माइनस दो और ये भाग तीन, ये ऑप्शन नंबर है वो चार है, वो सही हो जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या एक सौ तैंतीस। प्रश्न संख्या एक सौ तैंतीस में क्या दे रखा है कि ये four x cube plus a x square minus three x plus one और ये एक्स की घात four plus x cube minus x square plus six में प्रत्येक में x प्लस वन से भाग देने पर समान शेष बचता है। अगर शेष फल निकालना हो तो हमें भाग देने की जरूरत नहीं है, इस x का मान ज्ञात करके और इस x के मान इन दोनों समीकरणों में रख देंगे और ये प्रश्न में कह रहा है कि दोनों के शेष फल है वो समान आएंगे, तो इन दोनों समीकरणों को भी समान रख देंगे। तो देखते हैं कि x plus one equal to zero है तो x का मान कितना आ जाएगा माइनस का वन। अब ये x का माइनस का वन इन दोनों समीकरणों में रखते हैं तो देखो चार x की जगह minus one cube plus a और ये माइनस वन का स्क्वायर माइनस थ्री और इसकी जगह माइनस वन और प्लस वन, ये इसका शेषफल किसके बराबर है, तो ये x की घात चार है तो माइनस एक की घात चार प्लस माइनस एक की घात तीन माइनस एक, माइनस तो पहले से है और इस माइनस का स्क्वायर प्लस सिक्स। अब देखो माइनस की घात जब क्यूब, क्यूब में हो या विषम संख्या हो तो ये संख्या माइनस में आएगी और अगर सम संख्या हो तो ये प्लस में आएगी। तो माइनस एक की घात तीन है, विषम है तो ये माइनस एक आएगा, माइनस एक को चार से गुणा करेंगे तो माइनस चार। अब देखो ये माइनस एक की घात सम है तो ये संख्या आएगी प्लस की एक, प्लस एक को ए से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस ए, माइनस तीन को माइनस एक से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस का तीन और एक। अब देखो माइनस एक की घात चार है, माइनस एक की घात चार है तो ये सम संख्या है तो ये प्लस का एक आ जाएगा। और यहाँ दे रखा है कि माइनस तीन एक की घात तीन है तो ये संख्या आएगी माइनस में, तो यहाँ आएगा माइनस का एक, और ये माइनस एक का स्क्वायर है तो ये प्लस का एक होगा, और प्लस एक है तो पहले से माइनस लगा हुआ है तो ये माइनस एक और प्लस हो गया छः। अब देखो तीन और एक कितने हो गए चार, और ये है माइनस चार, तो ये तो पूरा कटा। यहाँ देखो एक में से एक गया पीछे बचा जीरो, अब छः में से माइनस एक गया तो पीछे बचा पाँच, तो ए का मान कितना आएगा पाँच। आंसर तीसरा ऑप्शन दे रखा है, ए का मान है वो पाँच आएगा। अब अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या एक सौ चौंतीस। प्रश्न में इसमें दे रखा है कि x square minus four x plus one equal to zero है, तो हमें मान ज्ञात करना है x की घात फाइव और x की घात फाइव। अब इसको जब सोल्व करते हैं तो हमने एक तरीका पढ़ा होगा कि इसको लिखने का तरीका है कि x square plus one upon x square, detail से नहीं करवा रहा हूँ, डायरेक्ट तरीका ही बता रहा हूँ, ठीक है। तो x cube plus one upon x cube और माइनस का हो जाएगा x plus one upon x. ये आपने पढ़ा होगा जब आपने कहीं से भी कोचिंग की होगी या सेल्फ भी की होगी, तो ये तैयारी के दौरान ये आपने ये सूत्र देखा होगा। अब देखो हम यहाँ से ज्ञात करते हैं। अब इसमें पूरे के अंदर किसका भाग देते थे, x का क्या दे देंगे, भाग दे देते हैं। तो यहाँ x का भाग दिया तो यहाँ x बचा और माइनस फोर एक्स में x का भाग दिया तो केवल फोर बचा, और एक में x का भाग दिया तो एक अपॉन एक्स बचा और जीरो का जीरो। अब चार को ले आते हैं हम इधर, तो x plus one upon x equal to चार। अब इससे क्या करना है, पहले तो हमें ये ज्ञात करना है x square plus one upon x square. तो x square plus one upon x square, इसका जो सूत्र होता है वो सूत्र क्या हो जाएगा, पी स्क्वायर माइनस का टू, पी स्क्वायर माइनस का टू, पी का मान है यहाँ चार, तो पी स्क्वायर करेंगे चार का स्क्वायर चार तो सोलह माइनस दो, तो यहाँ हो जाएगा चौदह। X square plus one upon x square का मान कितना आ गया चौदह। अब इसी तरह हम ज्ञात करेंगे x cube plus one upon x cube, इसका मान होता है p cube minus three p, p cube minus three p, p cube कितना है, पी है चार और चार का जब क्यूब करेंगे तो चार इंटू चार इंटू चार करेंगे, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, तो इसका हो जाएगा चौंसठ माइनस थ्री इंटू और पी का मान है चार, तो ये हो गया चौंसठ माइनस बारह और चौंसठ माइनस बारह हो जाएगा बावन। ठीक, अब ये सारे मान है वो इस समीकरण में रख देते हैं। तो एक्स स्क्वायर इसका मान कितना आया था चौदह, यहाँ दे रखा है इसका मान आया था चौदह, तो चौदह रख दिया, और इस क्यूब वाले का मान आया था अभी बावन, तो इसका हमने मान रख दिया बावन, और माइनस का कितना है, माइनस का पहले से चार है वो दे रखा है। अब इन दोनों को आपस में गुणा करते हैं तो बावन और चौदह, चार को दो से आठ और पाँच चौक बीस, बीस और दो बाईस, दो और पाँच पाँच छः और सात, तो ये कितना आ जाएगा सात सौ अट्ठाईस माइनस चार, सात सौ अट्ठाईस में से चार गया तो सात सौ चौबीस है, इसका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन है वो डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अब दे रखा है, अब देखो इसको ज़्यादा सोल्व करने की ज़रूरत नहीं, x की घात four plus one upon x की घात फोर है वो, ये सॉरी एक सौ पैंतीसवां प्रश्न, x plus one upon x बराबर दो है। तो देखो दो कब हुआ, जब x की अधिकतम घात एक रखी। अगर इससे पहले हम मान लो जीरो रखते तो इसका मान दो हो सकता था, नहीं होता। इसका अधिकतम मान, अब अगर मान लो हम तीन रखते तो भी इसका मान दो से ज़्यादा हो, हो जाएगा। केवल हम इस x का मान क्या रखें एक, तो इसका मान दो हो जाएगा। ये x का मान एक, ये x का मान एक, तो अधिकतम दोनों के मान रखें तो ये दो आएगा। इसी तरह अब एक x का मान यहाँ मान लो तो एक की घात सत्रह एक और एक की घात सत्रह एक, तो ये एक और एक क्या हो जाएगा दो। तो ऐसे प्रश्नों को सोल्व नहीं करना है, डायरेक्ट थोड़ा सा दिमाग लगाना है और इसका आंसर क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। आपको समझ में आ गया होगा कि इस एक का मैंने अधिकतम मान रखा है। अगर एक का मैं अधिकतम मान क्या रखूं कि इन दोनों का आंसर दो आए तो मैं एक रखूंगा, अगर इससे ज़्यादा कुछ मान रखूंगा तो ये मान दो से ज़्यादा आ जाएगी। तो आप इस प्रकार से थोड़ा सा सोच कर और ऐसे मान रख सकते हैं। अब प्रश्न संख्या एक सौ छत्तीस। अब यहाँ प्रश्न जो दे रखा है ये थोड़ा उल्टा पूछा है। पहले क्या इसका मान दे रखा था और इसका पूछा, अब इसका थोड़ा उल्टा पूछा है। तो हमें क्या करना है कि देखो मान लो अगर हम x की घात फोर प्लस इसको अगर सोल्व करते हैं तो मान लो मैं प्लस के टू और x square into one upon x square, इसका मान तो एक ही होता है तो मैं इसको लिख नहीं रहा हूँ। इसी प्रकार से दो से यहाँ से यहाँ जोड़ लेता हूँ और दो ही कहाँ जोड़ लेता हूँ, एक सौ चौरानवे में दो जोड़ लिया, क्योंकि मैं दो इसलिए जोड़ रहा हूँ कि इसका ये पूरा एक समीकरण बन जाएगा कि x square plus b a square plus b square plus two a b. तो ये ए बी इंटू इस जैसे इनको गुणा करेंगे तो ये तो हो गया एक, तो ये केवल दो रहा, तो मैंने दो इधर जोड़ लिया, दो इधर जोड़ लिया, तो इसका मान हो गया एक सौ छियानवे। अब देखो जब इनका वर्गमूल करेंगे तो ये हो जाएगा x square plus one upon x square, ठीक, और ये एक सौ छियानवे का जो वर्गमूल होगा वो हो जाएगा अपन के चौदह। अब इसी तरह जैसे इसमें जोड़ा, अभी इसी तरह और इसमें प्लस दो यहाँ जोड़ दूंगा, प्लस दो यहाँ जोड़ दूंगा, और इसके साथ में अगर x इन, जैसे देखो x square plus one upon x square और यहाँ है चौदह, तो अगर मैं यहाँ प्लस के दो करके और x into one upon x अगर ए इंटू बी मान लो करता हूँ तो इसको जैसे ही काटेंगे तो ये तो एक हो जाएगा। इसी तरह इसमें दो जोड़ लिया, इसमें दो जोड़ लिया, तो इस ये पूरी समीकरण बन गई। तो इस समीकरण का मान हो जाएगा अपन के x और वन अपॉन एक्स, और जब ये सोलह होगा, सोलह का वर्गमूल करेंगे तो ये चार हो जाएगा, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, चार आंसर आ जाएगा। ठीक, उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस, प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस में दे रखा है कि अब देखो इनको जब ऑप्शन से करेंगे ना तो ज़्यादा अच्छे मतलब का टाइम कम लगेगा। जैसे हम ऑप्शन को चेक करता हूँ, अगर मैं इसको चेक करूँ, लास्ट का सोलह वाई स्क्वायर लाना है, देखो अगर चार प्लस वाई के माइनस चार वाई से गुणा करूँगा तो यहाँ आ जाएगा माइनस का सोलह वाई स्क्वायर, पर हमें माइनस का नहीं लाना है तो ये ऑप्शन कट गया। अब इसको सोल्व करूँगा तो इसमें तो दोनों को प्लस सोलह वाई स्क्वायर आ रहा है तो इसमें चांस है और इसमें भी चांस है, तो हम इन दोनों को आपस में गुणा करके देखते हैं। तो ठीक है, तो अब पहले ऑप्शन को गुणा करके देखते हैं, फोर वाई और थ्री एक्स फोर वाई। अब इनको गुणा करते हैं तो ये तो हो गया three x plus four y का होल स्क्वायर हो गया, तो होल स्क्वायर हो गया, तो इसको हम लिख सकते हैं three x plus four y का होल स्क्वायर। अभी जब इनको सोल्व करेंगे, सोल्व करेंगे तो थ्री एक्स का स्क्वायर मतलब नौ एक्स स्क्वायर और फोर वाई का स्क्वायर मतलब फोर सोलह वाई स्क्वायर और प्लस का हो जाएगा तीन दो इंटू टू ए बी होता है ना, तो दो और तीन इंटू चार, तीन चार बारह, बारह और दो कितने हो गए चौबीस एक्स वाई। तो ये समीकरण अगर बन रही है तो ये पहला ऑप्शन है, इसका गुणनखंड हो जाएगा। हमें अगर ये पहला ऑप्शन नहीं होता तो हम इस तरह दूसरा तीसरा सब आपस में गुणा करके ट्राई करते तो ये ऐसे कर लेते हैं। ठीक है, तो आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया। तो प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस है। प्रश्न संख्या अड़तीस भी वैसे ही करनी है, हमें ऑप्शन को काटना है। जैसे यहाँ पर क्या आया है, प्लस का वन आया है, प्लस का वन आया है तो इसका मतलब है कि इन दोनों का योग भी कितना होना चाहिए, प्लस वन। अगर प्लस एक को माइनस एक से गुणा करूंगा तो माइनस एक आएगा, पर यहाँ तो प्लस एक है तो ये ऑप्शन होगा नहीं। प्लस एक को माइनस एक से गुणा करूंगा तो ये माइनस एक आएगा, लेकिन ये भी ऑप्शन में है नहीं, प्लस वन है यहाँ, और ये इसको इससे करूँगा तो बी माइनस वन आएगा, पर ये है नहीं। तो अगर ये तीनों ऑप्शन यहाँ से कट गए तो सीधा ही ऑप्शन हमें एक ट्राई कर लेना है। अगर इससे भी आप संतुष्ट नहीं हो तो इन दोनों को आपस में गुणा कर लेना। ये मैंने इस प्रकार से इसको गुणा किया है और गुणा करके इसको काट दिया है और पीछे जो बचा है वो समीकरण यही बचा है। तो आप ऐसे देख लेना, इस हिसाब से कर देना। आप अगर काटोगे तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब प्रश्न संख्या एक सौ उनचालीस, प्रश्न संख्या एक सौ उनचालीस में दे रखा है कि ग्यारह एक्स, ग्यारह एक्स प्लस पंद्रह वाई और प्लस तेईस बराबर जीरो। और दूसरा समीकरण दे रखा है सात एक्स माइनस दो वाई माइनस बीस बराबर जीरो। तो हमें वाई का जो मान है वो ज्ञात करना है। तो y का मान कैसे ज्ञात करेंगे, तो y का मान जब ज्ञात कैसे करेंगे, इन दोनों x का मान है वो एक जैसे रख देते हैं। तो एक जैसे रखने के लिए इसको मुझे सात से गुणा करने पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा और इसको मुझे ग्यारह से गुणा करना पड़ेगा। तो मैं जब इसको सात से गुणा करता हूँ तो सात को ग्यारह से तो सतहत्तर एक्स, और सात को जब पंद्रह से गुणा किया तो तो एक सौ पाँच वाई और प्लस सात को जब तेईस से गुणा करेंगे तो सात इक्कीस और सोलह, तो कितना आ जाएगा एक सौ इकसठ। सात को तीन से इक्कीस, दो गए और चौदह पंद्रह सोलह हो गया, ठीक है, और ये जीरो। अब इस पूरे को किससे गुणा करना है, ग्यारह से। तो ग्यारह को जब सात से गुणा किया तो सतहत्तर एक्स प्लस ग्यारह को जब दो से गुणा किया, माइनस का दो है, दो से गुणा किया तो बाईस वाई और माइनस का क्या हो जाएगा, जब ग्यारह को बीस से गुणा करेंगे तो हो जाएगा दो सौ बीस जीरो। अब जब इसको सोल्व करेंगे तो माइनस करेंगे चिन्ह हो जाएंगे चेंज, ये हो गया कट। अब एक सौ पाँच प्लस बाईस कितने होंगे, पाँच और दो सात, और दस में दो जोड़ेंगे तो बारह वाई, और ये एक सौ इकसठ में जब दो सौ बीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा प्लस का एक आठ और ये तीन जीरो। तो अब एक सौ सत्ताईस वाई और जब इसको इधर भेजेंगे तो माइनस के तीन सौ इक्यासी, जब इसको तीन से काटते हैं तो कितना बचता है, वाई, वाई का मान आ जाएगा माइनस तीन। ये तीन बार कटता है, आप ऐसे देख लेना। तो y का मान इसमें कितना आ जाएगा तीन। तो हमें ज्ञात किसका करना था, y का ही मान ज्ञात करना था और ये माइनस का तीन है वो आंसर आ जाएगा। अब आज का तो लास्ट प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है और इसका हम देखते हैं। प्रश्न संख्या चालीस, एक सौ चालीस। तो A square plus B square का whole square plus A square minus B square का होल स्क्वायर। तो अब इसको हम देखते हैं तो A square plus B square का जब होल स्क्वायर खोलेंगे तो क्या बनेगा, तो बनेगा ए स्क्वायर। अब मान लो ए स्क्वायर को हम मान लेते हैं एक्स और बी स्क्वायर को हम मान लेते हैं वाई, ठीक। तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई का स्क्वायर और ये हो जाएगा एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो हो गया X square plus Y square plus two X Y समीकरण सर्वसमीका से, और ये हो जाएगा X square plus Y square minus two X Y. तो ये माइनस का हो गया कैंसिल। अब क्या बचा, X square plus Y square plus X square plus Y square. तो एक्स और एक्स कितने हो गए टू एक्स स्क्वायर, और वाई और वाई कितने हो गए टू वाई स्क्वायर। तो इन दोनों में से कॉमन आ गया टू, तो X square plus Y square. अब एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं, अगर ए स्क्वायर का मान एक्स है तो एक्स स्क्वायर का मान हो जाएगा ए की घात फोर, तो ए फोर प्लस बी की घात फोर। तो ये ऑप्शन किस में है, तो ये ऑप्शन नंबर चार में। kalam academy ने इसका आंसर कुछ अलग माना है जो गलत है, उनके मिसप्रिंट के से हो गया होगा। तो इस प्रकार ये 140 प्रश्न मैंने सोल्व करवा दिए हैं और उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा सेशन है वो समझ में आया होगा।
उम्मीद करता हूँ ये मेरी द्वारा जो सॉल्यूशन करवाया गया है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और अगर समझ में आया है और अच्छा लगा है वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।